इस वीडियो के ज़रिए मैं NTA, PM और HRD minister से रिक्वेस्ट करता हूं कि स्टूडेंट देश का भविष्य है, प्लीज़ इसे बचा लीजिए। स्टूडेंट की आवाज़ सुनने व NEET व जेईई को postpone करने की कृपा करें। NEET व JEE Exam postpone को लेकर अभी काफ़ी सारे लीडर आवाज़ उठाने लगे हैं। कोटा की एक बड़ी coaching career point भी अब स्टूडेंट के साथ है। अभी NEET व JEE postpone को लेकर बीजेपी लीडर Subramanian Swamy ने आवाज़ उठाई थी। उन्होंने कल रात ट्वीट करके कहा है कि तेरह ऐसे इम्पोर्टेंट रीजन हैं उन्होंने पीएम और HRD minister को बताए हैं जिनके चलते NEET व JEE postpone करने की आवश्यकता है। उनका कहना है कि उन्होंने पीएम को एग्जाम postpone के लिए लेटर लिखा है और वो श्योर हैं कि इन सभी ग्राउंड को देखते हुए इसको कंसीडर किया जाएगा। लेटर में उन्होंने Covid19 के केस लगातार बढ़ना, ट्रांसपोर्ट प्रॉब्लम, एग्जाम सेंटर 500 किलोमीटर से ज़्यादा होना, एग्जाम सेंटर दूर होने के कारण स्टूडेंट का एक दिन पहले जाकर वहां पर रुकना, पब्लिक ट्रांसपोर्ट और ट्रेनें बंद होना, खाने की प्रॉब्लम, बिहार, आसाम और नॉर्थ ईस्ट स्टेट में फ्लड प्रॉब्लम, एसओपी का प्रीवियस एग्जाम में फेल होना, सुसाइड केस ज़्यादा होना, एब्रोड स्टूडेंट एग्जाम के लिए नहीं आ पाना, इन सब इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को इंक्लूड किया गया है। इसके अलावा दिल्ली के शिक्षा मंत्री Manish Sisodia जी ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने कहा है कि जेईई NEET की परीक्षा के नाम पर लाखों छात्रों की जिंदगी से खेल रही है केंद्र सरकार। मेरी केंद्र से विनती है कि पूरे देश में ये दोनों परीक्षाएं तुरंत रद्द करें और इस साल एडमिशन की वैकल्पिक व्यवस्था करें। अभूतपूर्व संकट के इस समय में कदम से ही समाधान निकलेगा। उनका आगे यह भी कहना है कि ये सोच कि केवल NEET JEE परीक्षा ही एडमिशन का एकमात्र विकल्प है, बेहद संकुचित और अव्यवहारिक सोच है। दुनिया भर में शिक्षण संस्थान एडमिशन के नए नए तरीके अपना रहे हैं, हम भारत में क्यों नहीं कर सकते? बच्चों की ज़िंदगी प्रवेश परीक्षा के नाम पर दाव लगाना कहाँ की समझदारी है। तो अभी मनोज सिसोदिया जी भी स्टूडेंट के साथ में खड़े हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र गवर्नमेंट इसका पहले से ही अपोज कर रही है, दिल्ली गवर्नमेंट भी इसका पहले से अपोज कर रही है। Career point Kota ने भी अपने YouTube channel पर postpone के लिए वीडियो अपलोड किया है और अभी आने वाले समय में काफ़ी सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट जो एग्ज़ाम postpone के मूड में नहीं है वो भी स्टूडेंट का सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि उनकी भी काफ़ी बदनामी हो चुकी है। अब कोई हर कोई ये चाह रहा है कि एग्ज़ाम postpone हो, क्योंकि Covid19 के चलते काफ़ी सारे स्टूडेंट एग्ज़ाम से वंचित रह सकते हैं और इतने दिन तैयारी करने के बाद जो स्टूडेंट एग्ज़ाम से वंचित रहता है तो उस पर क्या बीतती है ये तो वो स्टूडेंट ही जानता है। गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करता हूं कि स्टूडेंट ही देश का भविष्य है, इनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी आपकी है। आप देश का भविष्य बचाएं, आप सभी की आवाज़ सुने। इसी के साथ मैं लेता हूं विदा। जय हिंद।